सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए चलिए हम अपनी आज की Recipe को बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी।
तो फ्रेंड्स, आज की Recipe को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पार्ले जी बिस्किट के एक पैकेट का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक जार में बिस्किट्स को इस तरह से आधा आधा तोड़कर हम जार में डाल देंगे। पार्ले जी बिस्किट की जगह आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी मीठे बिस्किट इस्तेमाल कर सकते हैं जिनका फ्लेवर आपको पसंद हो, मर्ज़ी बिल्कुल आपकी है। तो अब यहाँ पर हमने बिस्किट को अच्छी तरह से दो टुकड़ों में करके जार में डाल दिया है। अब हम जार का ढक्कन लगा लेंगे। सो फ्रेंड्स, आप इसे किसी भी मिक्सर जार में या ब्लेंडर जार में पीस सकते हैं। इस Recipe को ब्लेंड करने के लिए आज मैंने अगारो का ब्लेंडर जार इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले इस जार को इसमें सेट कर लेते हैं। इसकी खासियत ये है कि आप इसका पावर बटन ऑन कर दीजिए, जब तक ये चीज़ को अच्छी तरह से ब्लेंड नहीं कर देता या पीस नहीं देता तब तक ये रुकता नहीं है। जब ये प्रॉपरली अपना काम डन कर लेता है फिर ये ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो अब इसने बिस्किट्स को अच्छी तरह से पीस लिया है, उसके बाद ये बंद हो चुका है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। अगर आपको भी ये जार परचेज़ करना है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिला हुआ है, आप वहाँ पे जाकर इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो अब बिस्किट्स तो हमने पीस लिए। अब दूसरा हम यहाँ पर ले रहे हैं Disano का पीनट बटर क्रीमी, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो हमें यहाँ पे एक कप के करीब पीनट बटर चाहिए। तो ये देखिए, पीनट बटर हमने इसमें डाल दिया। अब आज की Recipe में मेज़रमेंट बहुत ध्यान से आपको देखना है। कोई भी एक मेज़रिंग कप से या कोई भी बर्तन कटोरी आप ले लीजिए घर में, उसको सेट कर लीजिए। अब यहाँ पे एक पैन में हम दो बड़े चम्मच के करीब बटर डाल देंगे। साथ ही हमने जो पीनट बटर लिया था वो भी डाल देंगे। जो बटर मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है वो सॉल्टेड है, अगर आपके पास अनसॉल्टेड है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आधे कप के करीब मैंने यहाँ पर शुगर डाल दी है। तो शुगर आप अपनी मर्ज़ी से जितना आप मीठा पसंद करते हैं, वैसे शुगर बिल्कुल ऑप्शनल है यहाँ पे। अगर आप मीठे वाले बिस्किट क्रीम वाले इस्तेमाल करें तो नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। अब फ्रेंड्स, पीनट बटर को पकाते वक्त आपको एक बात का ध्यान देना है कि आपको इसे लगातार चलाना है और दूसरी बात, गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहेगा, क्योंकि एक बार जैसे ही इस पीनट बटर में उबाल आने लग जाएगा उसके बाद ये अपना कलर बहुत जल्दी चेंज करता है। और अगर आपने गैस का फ्लेम हाई करके रखा है तो इसके जलने के भी चांसेस बन सकते हैं। इसीलिए आपको इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर लगाते हुए पकाना है। ऑलमोस्ट पाँच से छः मिनट लगेंगे। जो शुगर है हमारी वो भी मेल्ट हो जाएगी और ये जो पीनट बटर है अपना कलर भी चेंज कर देगा। तो ये देखिए, जो चीनी है वो तो पिघल चुकी है। अब इसमें फ्रेंड्स बॉईल आ चुका है। तो अब यहाँ पे बहुत ध्यान से लगातार चलाते रहिए, एक ही मिनट के अंदर ये अपना जो कलर है वो जल्दी से चेंज कर देगा। तो ये देखिए, इस तरह से चारों ओर से मैं इसे बराबर से मिक्स कर रही हूँ।
जैसे आप देखें कि पीनट बटर ने अपना कलर चेंज कर दिया है, गैस को हम बंद कर देंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है, जैसे ही कलर चेंज हो हमें यहाँ पर गैस को बिल्कुल बंद कर देना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है, एकदम चॉकलेटी सा कलर आ चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है मेरे किचन में, एकदम परफेक्ट कलर है ये इसके लिए। अब इसके बाद हमने जो बिस्किट्स का पाउडर बनाया था अब वो हम इसमें डाल देंगे और बड़ी आराम से हम इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमारा ये बर्तन गर्म है और पीनट बटर बहुत ज़्यादा गर्म है इस वक्त में, तो आपको ध्यान देना है, हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना, बड़े आराम से आप इसे मिक्स कीजिए। ये देखिए गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद है और मैं इसे बंद फ्लेम पर ही मिक्स कर रही हूँ। एक ही मिनट के अंदर आप देखेंगे ये अच्छी तरह से बिल्कुल मिक्स हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे मैंने इसमें कुछ कटे हुए बादाम डाल दिए हैं। बादाम बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें अपनी मर्ज़ी से कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स सब कुछ तो मिक्स हो चुका, अब आप इसे छोड़ दीजिए कम से कम दस मिनट के लिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसको रूम टेम्परेचर पे आने में भी दस मिनट लग जाएंगे। तो दस मिनट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए, ये सेट हो जाएगा। अगर आप इसको कतली के फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो किसी भी बर्तन में डाल के भी आप इसे सेट कर सकते हैं, बट आज मैं इसके लिए लड्डू बना रही हूँ। तो दस मिनट के बाद इस तरह से मैंने इसे चम्मच से ब्रेक कर लिया है। अब ये हाथ लगाने के लिए एबल है क्योंकि थोड़ा ठंडा हो चुका है, बिल्कुल ठंडा नहीं करना, थोड़ा ठंडा हो चुका है, मतलब मैं इसे हाथ लगा के सेट कर सकती हूँ। उसके बाद हम इसके लड्डू बना लेते हैं फ्रेंड्स, बड़ी आसानी से इसके लड्डू बन जाएंगे और इनका टेस्ट इतना अच्छा है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। एकदम यूनिक, एकदम हटके Recipe है। आप चाहें तो वैसे इसको मोल्ड में डाल के मोदक भी बना सकते हैं, पर मोदक बनाने के लिए हल्के गर्म होने चाहिए, इस बात का आपको ध्यान देना होगा। तो बस इस तरह से हम सभी लड्डू को बनाकर रेडी कर लेंगे। हमारे हेल्दी और टेस्टी से लड्डू बनकर तैयार हैं। आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब मैं आपको इसे गार्निश करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारा लड्डू मुंह में जाते ही घुल जाएंगे, बहुत टेस्टी हैं। अब हमने इनके ऊपर डाल दिए थोड़े पिस्ताशियो और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं।
तो फ्रेंड्स, आप इस Recipe को अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस नीचे कमेंट्स बॉक्स में मुझे लिखकर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहां पर क्लिक करते ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Recipe के साथ। तब तक के लिए बाय।